अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट हम पढ़ने जा रहे हैं reader theatre in early childhood setting के अंदर वो है पेशेंस और परसिस्टेंस, कि टीचर को कैसे सब्र आजमा काम है ये बहुत ज़्यादा बच्चों के साथ काम करना और उसमें उसे पेशेंस दिखाना है और कैसे उसे Persistent रहना है। अब बात यह आती है कि वो क्या सिनेरियो है जहाँ टीचर्स जो हैं they need to be patient और they need to be persistent. So जब हम स्टोरी टेलिंग की बात करते हैं बुनियादी तौर पे छोटे बच्चों के साथ तो it's very encouraging. इससे इंपॉर्टेंट चीज़ जो उनके अंदर डेवलप होती है वो कॉन्फिडेंस होता है। ये एक बहुत ही एनर्जेटिक एक्टिविटी है स्कूल्स के अंदर, आज जिसमें बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें बच्चे रिहर्सल करते हैं, जिसमें बच्चे कहानी पढ़ते हैं, करेक्टर को समझने की कोशिश करते हैं और ये एक्चुअली बड़ा टाइम कंज्यूमिंग काम है और ये आ, इस किस्म की एक्टिविटी नहीं है जो आप साल में एक दफ़ा कर लें या दो साल में एक दफ़ा कर लें। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप रीडर थिएटर से कोई फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको ये थिएटर फ्रीक्वेंटली करना पड़ेगा कि साल में एक दफ़ा या एकेडमिक ईयर में एक दफ़ा कोई एक मेन फंक्शन के लिए आ, अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ये बच्चों की जो लिटरेसी स्किल्स हैं और लिटरेसी सपोर्ट है वो ये नहीं कर पाएगा, जो कि मेन मकसद टीचर्स का ये है कि how to use it in a classroom activities, जिसके थ्रू बच्चों की लिटरेसी स्किल्स, उनका कॉन्फिडेंस, उनकी fluency in a language develop हो सके। तो मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे स्कूल का स्केजुअल ऐसा होता है जिसके अंदर टीचर्स के पास बहुत कम टाइम होता है कि वो मल्टीपल रीडर थिएटर करें या एक फ्रीक्वेंसी के साथ आ, इसके लिए कोई स्केजुअल बनाएं और तीन से चार रीडर थिएटर जो है वो ज़रूर अपनी क्लासरूम लैंग्वेज एक्टिविटीज़ के अंदर इन्फ्यूज़ करें। सो, अगर आप ये नहीं करेंगे तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। अब हमें इसके लिए सबसे पहले ज़रूरत है प्लानिंग की और थोड़ी सी रिफ्लेक्शन की। जब हम Early Childhood सेटिंग की बात करते हैं आ, तो वहाँ रीडर थिएटर का परसिस्टेंस होना ज़रूरी है, यानी कि बच्चे जो हैं आ, वो कम अज़ कम आ, अपने एक टर्म में दो से तीन दफ़ा रीडर थिएटर से गो थ्रू हों और ये उनकी गेम्स, उनकी प्ले टाइम और उनकी एक्टिविटीज़ का एक रेगुलर हिस्सा हो। So most of the time teachers जो हैं जिन्हें पेशेंट होना पड़ता है वो इसलिए होना पड़ता है कि आप जितनी अच्छी प्लानिंग कर लें, क्योंकि छोटे बच्चे तो छोटे बच्चे होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम अगर आपकी ऑडियंस उनकी अपने क्लास फेलोज नहीं है, it is some kind of a formal setting, तो आपकी चीज़ या आपकी प्लानिंग हंड्रेड परसेंट नहीं चलती। आप बच्चे जो हैं वो कई चीज़ें भूल जाते हैं या आपका हंड्रेड परसेंट जो आपने प्लान आउट किया होता है, बच्चों के साथ रिहर्सल किया होता है, वो एज इट इज़ नहीं आता, कहीं ना कहीं शॉर्ट कमिंग्स रह जाती हैं। सो इट इज़न्ट समथिंग कि जो बच्चों के साथ रीडर थिएटर में होता है, it can be in everything and everywhere. इसके बारे में बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब हम स्पेशली ये काम तब होता है जब आप ऐसे बच्चों के साथ काम कर रहे हैं, उस उम्र के बच्चों के साथ आपने पहले कभी भी काम नहीं किया।
That's why आपको पता ही नहीं होता कि आप जिन बच्चों के साथ काम कर रहे हैं, जिन एज ग्रुप के साथ अब आप क्लास ले रहे हैं लिटरेचर की या लैंग्वेज की, आ, उनके करेक्टरिस्टिक क्या हैं, उनका डायनामिक्स क्या है, उन बच्चों की क्वालिटीज़ क्या हैं, वो बच्चे क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, या उनकी डेवलपमेंटल नीड्स क्या हैं, या डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट जो भी माइलस्टोन्स हैं वो क्या हैं। So it is a common thing जो हर टीचर के साथ होती है और it isn't a big one. किस तरीके से आप पहले रीडर थिएटर से दूसरे रीडर थिएटर को बेहतर बना सकते हैं? Number one is reflection. आप स्टूडेंट से फीडबैक लें और उनके साथ मल्टीपल एक्सपेरिमेंटेशन करें। स्टूडेंट uh, आपको खुद बताएंगे कि what they are feeling और what they were feeling was they were facing the audience और the classroom, और जब वो स्टेज पे अपनी कहानी पढ़ रहे थे या वो जेस्चर्स के थ्रू अपने एक्सप्रेशंस दे रहे थे या कोई भी वर्ड्स या पोएम जो थी उसको रिसाइट कर रहे थे, तो they will let you know कि उनको किस किस्म के मसाइल फेस करने पड़े। That is known as reflection. So it is good कि after every reader theatre you need to have a talk with your student, ताकि वो आपसे डिस्कस कर सकें, वो आपको बता सकें। आ, हो सकता है बहुत से लूप होल्स हों कि बच्चे बैठे कहाँ पे हैं, क्लास कितनी बड़ी है, आवाज़ कितनी दूर तक जा रही थी, स्टूडेंट्स जो सामने बैठे थे वो शोर मचा रहे थे। तो you will going to identify a billion of factor. और इम्पॉर्टेंट चीज़ें क्या हैं जो आप आइडेंटिफाई करेंगे? बच्चों को डेफिनेटली स्टेज पे खड़े होने से खौफ आता है, वो खौफ ओवरकम किया जा सकता है बच्चों से डिस्कशन के थ्रू। क्या वो फील करते हैं, क्या उनको फील करना चाहिए, कैसे वो उस खौफ को कम कर सकते हैं, वो स्ट्रैटेजीज एक दूसरे से भी डिस्कस कर सकते हैं, आप उन्हें हेल्प आउट कर सकते हैं। एपैथी कि वो स्टेज पे जाते साथ ही अनइमोशनल हो जाते हैं और जो उनकी वॉइस टोन है वो बिल्कुल फ्लैट हो जाती है, वो जल्दी जल्दी वो चीज़ पढ़ते हैं और नीचे उतर आते हैं। इस फैक्टर को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, आ, उसके क्या तरीके हो सकते हैं, बच्चों से डिस्कशन से भी पता चलेंगे और आपकी मल्टीपल एक्सपेरिमेंटेशन से भी पता चलेंगे कि आप एक तरीके से दूसरा तरीका कहाँ से फाइंड आउट करते हैं और क्या स्ट्रेटजी निकालते हैं। कन्फ्यूजन, कन्फ्यूजन भी एक ऐसा एलिमेंट है जिसकी वजह से बच्चे स्टेज पे आके कंफ्यूज हो जाते हैं and they actually don't know कि उन्हें क्या करना है। um, इस कन्फ्यूजन को कम कैसे किया जा सके, ये भी आप एक्सपेरिमेंटेशन से और बच्चों से डिस्कशन और रिफ्लेक्शन के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आप सक्सेसफुली अप्लाई करना चाहते हैं टीचिंग प्रैक्टिसेस को, उसके लिए ज़रूरी है कि आप में परसिस्टेंसी हो। अगर पहली दफ़ा आपका जो प्लान था वो हंड्रेड परसेंट या एटी परसेंट नहीं हुआ, you are not suppose to be disheartened, you need to do it again again again. Definitely अगर क्लास बदलती है तो हर क्लास नए बच्चों के साथ आती है जिनके नए डायनामिक्स होते हैं, जिनकी नई नीड्स होती हैं, जिनकी नई क्वालिटीज़ होती हैं। आपको थॉटफुल होना ज़रूरी है, आपको सोचना ज़रूरी है कि आज जिस बच्चे को मैंने जो करेक्टर दिया था क्या वो मैंने सही दिया था, और बच्चों में क्या इश्यूज़ हो रहे थे, मैंने उन्हें कैसे जो है एम्पैथी के साथ एड्रेस करना है। तो you need to be thoughtful and you need to be reflective जो आप कर चुके हो, ताकि आप अगला काम उससे बेहतर कर सको। You need to be flexible as well. ये बच्चे हैं, आप बच्चों के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। हो सकता है you realised कि जो मैंने टेक्स्ट चूज़ किया था या पोएम चूज़ की थी that was too long, इसको शॉर्ट होना चाहिए था, या इस बच्चे को हमने गलत प्रॉप्स दे दिए थे, या गलत क्यूज़ दे रहे थे, या ये बच्चा जो था या सामने वाली जो ऑडियंस थी उसके अंदर क्या इश्यूज थे। सो, आप इसको फ्लेक्सिबली सोच सकते हो और दोबारा से कर सकते हो। परसिस्टेंस और किसके अंदर चाहिए? प्रैक्टिस जो है वो टीचर स्टूडेंट दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। So that is the only way जिसके थ्रू आपके थिएटर में इम्प्रूवमेंट आ सकती है, आपकी रीडिंग में इम्प्रूवमेंट आ सकती है, आपकी फ्लुएंसी में इम्प्रूवमेंट आ सकती है। So we never never actually get it aside. ये हम कभी भी साइड पे नहीं कर सकते कि प्रैक्टिस ना हो और हम in front of the audience आ जाएं, specially if you are asking children. So just remember कि प्रैक्टिस इज़ अ की। जितनी प्रैक्टिस होगी उतनी आपकी और आपके स्टूडेंट की जो प्रेजेंटेशन है वो बहुत बेहतर होगी रीडर थिएटर में, और हर दफ़ा उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता चला जाएगा।